अवेद मिट्टी का खनन जोरों पर विना अनुमती के हो रहा है रात भर खनन कदरपुर तहस्दिल शेत्रे इस समय खरण का करूबार बिना किसी रोक रोक के चल रहा है रात होते ही ग्रामेर्ट शेतों में किरसी भूमी में जेसी भी से लगाकर मिट्टी खरण शुरू हो जाता है इतना ही नहीं मिट्टी ढोने के लिए सरवादी किरसी कारे के लिए फंजिकरत ट्रेक्टर ट्रोलियों का प्रियोग निगम विरुद्ध किया जा रहा है खरण व्याग सब कुछ जानते हुए भी इसे रोकने में दिल्चस्पी नहीं ले रहा है जबकि पुलिस कहती है कि अवैद खरण रोकना उनका काम नहीं है मिट्टी माफिया किसी नियम कानून की परवा किये बगैर अवैद रूप में मिट्टी खरण कराने में लगे हुए है तिनेशपुर शित्र के तमाम काउं में ये धंदा को फल्फू रहा है किसानों के करसी भूमी को खनन में लगे लोग चंद पैसे का लालच दी कर किसानों को मिट्टी के लिए राजी कर लेते हैं सारे नियमों को ताकवर रख कर यह करसी भूमी से मिट्टी का खरण कर रहे है इस मिटी के खेल में शेत्र के कई सारे रसूख वाले लोगों का विमसा है जो चल रहा है इसलिए इस विभाग के लोग भी हाद डालने से कत राते हैं पटे के खेट से राजस्य कर्मी की मिली बगत से चल रहा है खबर बनाने पर खरन माफिया के द्वरा मीडिया कर्मी को धमकी भी दिया जा रहा है कतरपुर दिनिशपुर उधम सिंग नगर से संजीव काईन की रिपोर्ट मैं वजये इसके बार में यह कहना चाहरा हूँ यह आया दिन परशान बहुत हो रहे हम लोग इन चार दिन पहले मैंने फोन भी किया था तसीलदार को कुणों ने टीम पहली की कोई कारवई में की ओ दिखके चलेगे नुए का ठीके मिटी यू ठीक नहीं हम इसको रोग देंगे हम लोग बहुत परशान है यह पूरी रोड फूटी पड़ी इतर से है अना जाना सबकार होगा पड़ा है उत्ता अभी नहीं जोड़ बनी हो भी शुचिन की है बूटी क जो अबटी निकाल दा है घर के सामसे राद भर राली चलें इंसान सोन ही पा रहा है दिन बर थाकाम करके काम करका रहा है तो नहीं पा रहा है और बच्चे-बच्चे रोड में घूमरे बता है किस टाम क्या हो जाए इसलिए आप कुछ कीजी इन लोग के लिए किसी के नहा करकाम से गरे में इंसान करें तो कुछ कीजीए